हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme C31 के बारे में और आज हम बात करेंगे how to fix fingerprint lock problem के बारे में। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। फिंगरप्रिंट लॉक की प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे? सो, सबसे पहला सॉल्यूशन है, आप लोग अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करें, काफ़ी चांस है कि प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। या फिर आप लोग अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करें और अगर कोई अपडेट अवेलेबल होगा तो फ़ौरन आप लोग अपने फ़ोन को अपडेट करें। अपडेट करने के बाद भी प्रॉब्लम को फिक्स किया जा सकता है। या फिर तीसरा सॉल्यूशन है, आप लोग क्लिक करें बायोमेट्रिक्स पे, फिंगरप्रिंट पे क्लिक करें, अपना पासवर्ड डालिए। इसके बाद आप लोग अपना फिंगर को डिलीट कर दे। फिंगर डिलीट करने के बाद आप लोग फिर से अपना फिंगरप्रिंट को ऐड कर दीजिए। जब आप लोग का फिंगरप्रिंट सक्सेसफुल तरीके से ऐड हो जाएगा तो 100% आप लोगों की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। अगर फिंगरप्रिंट ऐड नहीं हो रहा, इसका मतलब हो सकता है प्रॉब्लम हार्डवेयर की हो। इसके लिए आप लोगों को फ़ोन को सर्विस सेंटर या फिर टेक्नीशियन को दिखाना पड़ सकता है। सो डिपेंड करता है प्रॉब्लम के ऊपर। बाकी अगर प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर की होगी तो जो हमने आप लोगों को सॉल्यूशंस बताए डेफिनेटली आप लोग की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। टॉपिक यहाँ पे कवर होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.